तेको यारा YouTube के उपर में सबसे बड़ी जो प्राब्लम है कि व्यूज नहीं आते हैं आप व्यूज कैसे आएंगे, कौन से टाइटल के उपर में वीडियो बनानी चाहिए ताकि हमारा चैनल भी ग्रो करे और उसके उपर व्यूज भी आएं तो आज ये theoretical नहीं, बहुत हो गया theoretical, theoretical आज मैं आपको वीडियो कैसे बनाना चाहिए, किस टॉपिक पे बनाना चाहिए, जिसके उपर व्यूज आएं तो वो आज आज आपको इस वीडियो के अंदर practical दिखाने वाला हूँ, अगर आप भी एक YouTuber है, या आगे बनना चाहरे हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही important है, तो चलिए मैं लेके चलता हूँ, आपको computer screen पे और वीडियो को आड़ तक जरूर देखना है, मेरे न example मान के आगे बढ़ते हैं, तो आज का हमारा जो वीडियो का title जिसको आप देखी रहे हैं, तो ये है YouTube SEO, तो यहाँ पर मैंने इसको पहले search किया है, तभी मैं इसके उपर मैं वीडियो बना रहा हूँ, तो चलिए अभी इसके उपर कैसे मैंने decide कि मुझे YouTube SEO के बारे में बन SEO, YouTube Tutorial for beginners in Hindi, YouTube Full Course, अभी मुझे YouTube SEO जो है, यह मेरा एक title है, जो मुझे लगता है कि इस पर करना चाहिए कि नहीं, पर मुझे यह 100% श्यार नहीं, इन में से कौन सा इसा title रखूँ, जिसके बारे में मेरा perfect जो है, चैनल के उपर में, वीडियो के उपर में view भी आएंगे, प्ल करने के लिए आप पूना एक tool का इस्तेमाल करना पड़ेगा, आप free में इस्तेमाल कर सकते हैं, यहां पर इस channel पर मैंने logout कर दिया है, और अभी यह मेरा free वाला tool है, वो applicable है, which is vidIQ, तो vidIQ का यहां पर यहां पर नीचे थोड़ा सा scroll करता हूँ, तो यहां पर you can see, यहां प और एक सबसे नीचे एक option आता है, free वाले में, overall score high, तो you can see, यहां पर इसका जो है, out of 171 score, which is good, यहां पर हमें देखने को मिल रहा, volume कितना है, तो volume भी you can see, काफी अच्छा है इसके उपर में, और competition, सबसे important होता है, कि आपका competition जो है, वो ज्यादा नहीं होना चाहे, तो you can see competition भी low है, और उसी के नीचे यहां पर हमें कुछ detail देखने को मिल रही है, like highest views कितने मिले हैं यहां पर, 37 lakh से जादा यहां पर views इस title के उपर में available है, average views जो है, वो 420, 4,20,000 जो है, वो आपके यहां पर आ रहे हैं, और subscriber यहां पर average और यहां पर you can see, last 7, last 7 days के अंदर जो है, तो यानि कि इसके उपर में अगर अभी वीडियो बनाते हैं, तो definitely हमें इस पर benefit मिलना चाहिए, और साथी साथ यहां पर top creator का आपको नाम भी देखने को मिल जाएगा, हाला कि अभी मैं इसमें आगे और भी चीज़े बताना चाहता हूँ, लेकिन क्योंकि मुझे किसी third person का channel open करना पड़ेगा, आगे further इसको dig down, dig करने के लिए, सो यहां पर मुझे आपको यहीं तक बताना पड़ेगा कि यहां से आप पूरा चीज़ समझ सकते हैं, अभी इसमें और भी detail में आप जाना चाहते हैं, तो हम जो हमारे paid course में एनरोल कर सकते हैं, जिसमें मैंने और ज़्यादा detail के अंदर जाके आपको इसके बारे में बता रखा है, तो चलिए अभी कुछ और search करते हैं, यह तो आपका आज के video का title हो गया, let's say मुझे यहां पर क्या करना है, मुझे एक title, मुझे एक video बनाना चाहता हूँ, let's say मैं CCNA, और यहां पर लिख देता हूँ, course, अब यह CCNA course मैंने लिखा, अब course यहां पर मैं लिख देता कर रहे हैं, तो you can see, यहां पर जो लोग search करते हैं, CCNA course in Hindi playlist, तो यहां पर Hindi playlist दोजार तेवीस, Hindi playlist टेक्निकल गुफ्तगू, तो इस तरही के चाहिए, यहां पर playlist यानि की playlist जो है, वो ज्यादा यहां पर highlight हो रही है, ना कि कोई course अपका, कोई video पर प्रापर्ली जो है, highlight नही course, CCNA course, job, job opportunities, तेल लगू, 20301, इन चन्नाई, बैंगलोर, फी, तमिल, इन इंगलिश, इन हैजराबाद, you can see, there are a lot of keywords, मैं चाहता हूँ, कि CCNA course, अब से for example, मैं यहां पर कर रहा हूँ, जोदपूर में हूँ, तो मैं यहां पर लिखता हूँ, जोदपूर, अब जोदपूर पड़ेगा, तो मैं यहां पर एक बार क्लिक करता हूँ, let's see, कि कुछ यहां पर देखने को मिलता है, तो you can see, मैंने जोदपूर लिखके सर्च करा, और यहां पर आपको देखने हूँ, 51, और volume जो है, इसके अंदर कोई खास इतनी ज़्यादा नहीं है, और competition medium है, और यहां आपके पास में कुछ ऐसे techniques हैं, जिसके basis के उपर में आप पहले, मतलब यह आपको पहले काम करना है, जिसके लिए हम बोलते हैं, search, पहले क्या करना चाहिए, आपको research करना चाहिए, कि आप जिस topic के उपर में वीडियो बना रहे हो, वाकिए वो आपका successful होने वाला है, तो आपके वीडियो उसके उपर में views भी आएंगे, and definitely आपका channel ग्रो भी करेगा, I hope guys कि आज का ये वीडियो जो मैंने आपको practical दिखाया, तो वो आपको समझ में आया होगा, ऐसे अगर आप बहुत ज़दा detail के अंदर चीज़े सीखना चाहते हैं, तो आप हमारे paid course के YouTube SEO, जिसके अंदर में आपको छोटी से छोटी चीज और बड़ी से बड़ी चीज जो आपको बताने वाला हूँ, तो अगर आप भी interested हैं, अपने channel को grow करने में और लाको रुपए कमाने में, जैसे बड़े creators कमाते हैं, तो आपके लिए भी important है YouTube SEO, क्योंकि जतने बड़े creators ह इसके लिए आते हैं, क्योंकि उनके पास एक dedicated team है, जो SEO करती है, लेकिन अगर आपके पास में वो team नहीं है, कोई बात नहीं, आप ये course के दौरान जो है, वो सारी technique सीखेंगे, जो एक team perform करती है, तो चलिए मैं मिलता हूँ आपको इसी तरह की एक नए topic के साथ, till then stay safe, good bye.